Good morning everyone. तो आज हम बात करेंगे Uniform Civil Code की। आप सभी अच्छी तरह से जानते हैं कि भारत सरकार जो है वो Uniform Civil Code को भारत में लाना चाहती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो चाहते हैं कि Uniform Civil Code भारत में नहीं आना चाहिए, क्योंकि भारत में बहुत सारी जातियां हैं, बहुत सारे धर्म हैं जो अपने लोगों को अपने हिसाब से चलाते हैं। तो इसलिए Uniform Civil Code अगर भारत में आएगा तो ये भारत में अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। लेकिन ऐसा कहना भी है कि Uniform Civil Code अगर भारत में आता है तो लोगों को इक्वालिटी मिलेगी, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, भारत और भी ज़्यादा सशक्त हो जाएगा। खैर, आज हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Uniform Civil Code अगर भारत में आता है तो इससे भारत को क्या फ़ायदा मिल सकता है। सबसे पहले हम बात करते हैं इंश्योरिंग इक्वालिटी की। ऐसा कहा जाता है कि Uniform Civil Code अगर भारत में आता है तो सभी लोगों को इक्वल राइट्स मिलेंगे, अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी सभी सिटीजन को। क्योंकि अभी हम देखें तो बहुत सारे धर्म हैं, जातियां हैं, जो धर्म है उनके खुद के पर्सनल लॉज हैं जो अपने लोगों को रेगुलेट करते हैं। जब Uniform Civil Code होगा, यानी कि एक ही तरह का कानून होगा, तो सभी को बराबर का हक मिलेगा। इससे जेंडर इक्वालिटी हमें देखने को मिलेगी। आपने देखा होगा कि हमारे भारत में जितने भी पर्सनल लॉज हैं धर्म के बेस में सबसे ज़्यादा नुकसान महिलाओं को ही होता है। तो उस तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि एक ही तरह का कानून होगा और उसमें मैन और वुमेन सभी को बराबर के राइट्स मिलेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं यूनिटी एंड इंटीग्रेशन। हमने स्कूल टाइम से पढ़ा है कि हमारे देश में अलग तरह की जातियां हैं, धर्म है, संस्कृति अलग तरह की है, लेकिन हमारे देश में बहुत ज़्यादा यूनिटी है और इंटीग्रेशन है, राइट। लेकिन Uniform Civil Code आएगा, एक ही तरह का कानून होगा, तो ये यूनिटी और इंटीग्रेशन हमें और भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। India is a diverse country with various religions and personal laws. Implementing a uniform civil code would foster a sense of unity and integration among its citizens by treating everyone equally under one common law. तो एक ही तरह का कानून होगा तो यूनिटी और इंटीग्रेशन हमारे देश में और भी ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। उसके बाद हम बात करेंगे सिंप्लीफाइंग लीगल सिस्टम। आपने देखा होगा कि कोर्ट कचहरी में बहुत सारा काम हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे धर्म होते हैं जिनके खुद के पर्सनल लॉज होते हैं, उनको स्टडी करना पड़ता है। तो लीगल सिस्टम जो होता है हमारे देश का वो कॉम्प्लेक्स हो जाता है। लेकिन जब Uniform Civil Code आएगा, यानी कि एक ही तरह का कानून होगा, सभी लोगों के ऊपर एक ही कानून इंप्लीमेंट होगा, तो इससे जो हमारा लीगल सिस्टम है वो और भी ज़्यादा सिंप्लीफाई हो जाएगा। India's current legal system is complex with different sets of laws for different religious communities. Implementing a uniform civil code would simplify the legal framework, reduce confusion and streamline the judicial process. उसके बाद हम बात करते हैं प्रोटेक्शन ऑफ फंडामेंटल राइट्स। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, that is a fundamental rights. हमें अपने लोगों को जो फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड करवाए हैं वो अच्छे से मैनेज्ड होने चाहिए। तो अगर Uniform Civil Code आता है तो हम अपने लोगों के फंडामेंटल राइट्स को अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। The uniform civil code would ensure the protection of fundamental rights enshrined in the Indian constitution such as the right to equality, freedom of religion and the right to life and personal liberty uniformly for all citizens. फिर इसमें नहीं देखा जाएगा कि किसका क्या धर्म है, क्या जाति है।
उसके बाद हम बात करते हैं वुमेंस एम्पावरमेंट की। मैंने आपको पहले बताया था कि जब पर्सनल लॉज की बात आती है तो सबसे ज़्यादा नुकसान ही महिलाओं को होता है, लेकिन जब Uniform Civil Code होगा, कॉमन लॉ होगा, एक ही तरह का कानून होगा, तो वुमेन को उनके राइट्स बराबरी में दिए जाएंगे मैन के मुकाबले में। Personal laws, particularly those related to marriage, divorce, inheritance and maintenance, often disadvantage women in certain religious communities. Implementing a uniform civil code would help empower women by ensuring the equal rights and opportunities in these areas. उसके बाद हम बात करते हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की। देखिए, भारत कोई पहला ऐसा देश नहीं है जो Uniform Civil Code को इम्प्लीमेंट करने जा रहा है। इससे पहले बहुत सारे देश हैं, बहुत सारी कंट्रीज हैं जिन्होंने Uniform Civil Code को इम्प्लीमेंट किया है और उसको इम्प्लीमेंट करने का, लागू करने का एक ही कारण था कि अपने लोगों के बीच में इक्वालिटी लेके आई जा सके और उसके बाद जो प्रोटेक्ट है उनके राइट्स, फंडामेंटल राइट्स हैं, उनको प्रोटेक्ट किया जा सके। So many countries around the world have implemented a uniform civil code to ensure equality and protect the rights of their citizens. Implementing a uniform civil code would align India's legal system with international standards and practices. तो हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को भी मैनेज करके रखेंगे अगर हम Uniform Civil Code को अपने भारत में लेके आते हैं तो। तो आज हमने समझा कि Uniform Civil Code अगर भारत में आता है तो इससे भारत को क्या फ़ायदा हो सकता है। बट कुछ लोग विपक्ष में भी बोलते हैं कि Uniform Civil Code आएगा जो कि अच्छे से भारत में काम नहीं कर पाएगा, क्योंकि भारत में बहुत ही ज़्यादा विविधता है, बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिटी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.